उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 दिए जा चुके हैं। तो यहाँ से जितने भी जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते जो कि आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, उन सभी को डिटेल से कवर करेंगे। तो भाई स्वागत आप सभी का GK mahatmaji में। चलिए शुरू करते हैं फटाफट। सबसे पहले बात करते हैं राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड की शुरुआत कब हुई? 10 अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन में। देखिए, सूचना प्रसारण मंत्रालय के द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में प्रदर्शित फिल्मों का मूल्यांकन करते हुए पहली बार उन्नीस सौ चौवन में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिए गए। जिस समय ये पुरस्कार दिए गए यानी कि उन्नीस सौ चौवन में, उस समय देश के राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी और सूचना प्रसारण मंत्री थे बी वी केसकर। उस समय राष्ट्रीय पुरस्कारों को राजकीय फिल्म पुरस्कार कहा जाता था। अक्सर एग्जाम में पूछ लेते हैं कि वो काम हुआ था उस समय देश के राष्ट्रपति कौन थे, उससे संबंधित मंत्रालय के मुखिया कौन थे। और देखिए उन्नीस सौ चौवन में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब मराठी फिल्म श्यामची आई को मिला था। इंपॉर्टेंट है भाई, उन्नीस सौ चौवन में जब पहली बार ये पुरस्कार दिए गए, सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब मिला था मराठी फिल्म श्यामची आई को। ये पुरस्कार फिल्म समारोह निर्देशालय के द्वारा दिए जाते हैं। अब बात करते हैं उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, नोट डाउन कर लीजिए। अगर आपने चुना option C Rocketry the Nambi effect, तो बिल्कुल सही जवाब चुना है। देखिए ये फिल्म भी इसरो के अंतरिक्ष मिशन पे बेस है और हाल ही में चंद्रयान थ्री ने सेफ लैंडिंग की है। तो भाई ये इंपॉर्टेंट फिल्म है, हो सकता है पूछे एग्जाम में। रॉकेटरी द नाबी इफेक्ट, इसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है। रॉकेटरी द नाबी इफेक्ट के निर्देशक है आर माधवन। नेक्स्ट, राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला? देखिए भाई, कोई भी फिल्म पुरस्कार हो आपको चार पॉइंट हंड्रेड वन परसेंट याद होने चाहिए। बेस्ट अभिनेता, अभिनेत्री, निर्देशक और फिल्म, 98% यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आपने चुना ऑप्शन बी अल्लू अर्जुन, तो बिल्कुल सही जवाब चुना है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है अल्लू अर्जुन को। अल्लू अर्जुन को फिल्म पुष्पा द राइज के लिए यह पुरस्कार दिया गया। नेक्स्ट, राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला? अगर आपने चुना ऑप्शन ई, सी और डी, कौन कौन है? आलिया भट्ट और कीर्ति सेनन, इन दोनों को मिला है भाई। आलिया भट्ट को फिल्म गंगूबाई कठियावाड़ी के लिए मिला है, कीर्ति सेन को फिल्म मिमी के लिए मिला है। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार किसे दिया गया? इंपॉर्टेंट है भाई। ऑप्शन ए निखिल महाजन को दिया गया है। निखिल महाजन को फिल्म गोदावरी के लिए बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड किसे मिला? इससे पहले हमने बात की थी सर्वश्रेष्ठ पिक्चर फिल्म किसे दिया गया था? रॉकेटरी को। अब बात हो रही है सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड किसे मिला?
ऑप्शन सी सरदार उधम को मिला है। सरदार उधम फिल्म के निर्देशक सुजीत सरकार। नेक्स्ट, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया? ऑप्शन ए पंकज त्रिपाठी को दिया गया। किसे? पंकज त्रिपाठी को। पंकज त्रिपाठी को फिल्म मिमी के लिए यह अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड किसे दिया गया? ऑप्शन ए पल्लवी जोशी को दिया गया फिल्म द कश्मीर फाइल के लिए। किसे दिया गया? पल्लवी जोशी को फिल्म द कश्मीर फाइल के लिए। नेक्स्ट, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायक पुरुष का अवार्ड किसे दिया गया? ऑप्शन डी काल भैरव को दिया गया। किसे? काल भैरव को। नेक्स्ट, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायिका का अवार्ड किसे दिया गया? ऑप्शन ए श्रेया घोषाल को दिया गया। किसे? श्रेया घोषाल को। नेक्स्ट, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ संगीत निर्देशन का अवार्ड किसे मिला? ऑप्शन डी देवी श्री प्रसाद को। देखिए, सर्वश्रेष्ठ संगीत निर्देशक का अवार्ड मिला है देवी श्री प्रसाद को। नेक्स्ट, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ बाल फिल्म का अवार्ड किसे मिला? Option B Gandhi and company को दिया गया है। किसे? गांधी एंड कंपनी को सर्वश्रेष्ठ बाल फिल्म का अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ बाल कलाकार का अवार्ड किसे मिला? ऑप्शन सी भाविन रबारी को दिया गया। किसे? भाविन रबारी को। भाविन रबारी को फिल्म छेलो सो के लिए दिया गया। नेक्स्ट, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर अवार्ड में राष्ट्रीय एकता के लिए नरगिस दत्त पुरस्कार किस फिल्म को दिया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Option D the Kashmir file को दिया गया नरगिस दत्त पुरस्कार। और देखिए, द कश्मीर फाइल के निर्देशक हैं विवेक अग्निहोत्री। नेक्स्ट, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर अवार्ड में पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? ऑप्शन ए आवास व्यूहम को दिया गया। किसे? आवास व्यूहम को पर्यावरण संरक्षण के लिए सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया। अब देखिए, आपकी स्क्रीन पर कुछ फिल्में हैं। हिंदी फिल्म का बेस्ट अवार्ड सरदार उधम को, सर्वश्रेष्ठ कन्नड़ फिल्म का अवार्ड ट्रिपल सेवन चार्ली को, सर्वश्रेष्ठ मलयालम फिल्म का अवार्ड होम को, सर्वश्रेष्ठ गुजराती फिल्म का अवार्ड छेलो सौ को, सर्वश्रेष्ठ तमिल फिल्म का अवार्ड कदेसी विवायसी को। तो ये आप जरूर एक बार देख लीजिएगा। हालांकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी आप इसे मिस मत कीजिएगा। तो भाई जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे ना, हमने कवर कर लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।